नमस्कार दोस्तों दोस्तों देख सकते हैं कि ये है pressure gauge. तो अलग अलग गैसेस के लिए अलग अलग pressure gauge का यूज किया जाता है। जैसे कि ये अमोनिया के लिए है, उसी तरह अगर कोई और रेफ्रिजरेंट हो तो उसके लिए अलग pressure gauge आता है। तो दोस्तों pressure gauge दो तरह के होते हैं। यहाँ देख सकते हैं कि एक इस तरह liquid से भरा हुआ आता है और एक बिल्कुल ही सूखा होता है, उसमें कोई भी liquid नहीं भरा होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि pressure gauge में liquid को क्यों भरा जाता है, आखिर pressure gauge में liquid को भरने की आवश्यकता क्यों पड़ती है, liquid से भरे गेज के क्या फ़ायदे क्या नुकसान है और वह कौन कौन सा liquid है जो pressure gauge को भरने के लिए इस्तेमाल होता है। इन सभी बातों को विस्तार पूर्वक इस वीडियो में हम जानेंगे। सो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि pressure gauge को liquid से क्यों भरा जाता है। दोस्तों इस तरह का कंप्रेसर या अन्य घूमने वाले उपकरण काफी वाइब्रेशन उत्पन्न करते हैं, यानी कंपन उत्पन्न करते हैं, जिसके चलते pressure gauge का सुई ये भी उछलता रहता है, ये भी कंपन करते रहता है और ये पता लगाना मुश्किल हो जाता है कि pressure gauge का सुई किस ओर इशारा कर रहा है। यानी यूं कहे तो pressure gauge में रीडिंग देखना मुश्किल हो जाता है और सही रीडिंग नहीं मिल पाता। लेकिन दोस्तों इसमें जो liquid भरा जाता है ये काफी चिपचिपा होता है, जिसके कारण pressure gauge में liquid भरने के बाद pressure gauge का सुई स्थिर हो जाता है और इसका कंपन रुक जाता है। तो पहला फायदा ये है दोस्तों कि liquid भरने के बाद pressure gauge का सुई स्थिर हो जाता है। दूसरा फायदा ये है कि इसमें जो liquid भरने के लिए इस्तेमाल होता है ये काफी चिपचिपा और ऑयली होता है, जिसके कारण से इसके अंदरूनी पार्ट्स को लुब्रिकेट करता है, यानी चिकनाई प्रदान करता है, जिसके चलते इसका लाइफ कई गुना बढ़ जाता है और ये जल्दी खराब नहीं होते। तो दूसरा फायदा ये है। अब हम जानते हैं दोस्तों कि pressure gauge को भरने के लिए कौन सा liquid का यूज किया जाता है। तो pressure gauge को भरने के लिए मोस्ट कॉमन liquid है ग्लिसरीन और सिलिकॉन। ये दो प्रकार के जो liquid होता है ये मोस्टली pressure gauge में भरे जाते हैं। इसके अलावा भी कई ऐसे liquid हैं जो pressure gauge को भरने के लिए इस्तेमाल होते हैं, लेकिन वो काफ़ी कम है। ठीक है, अब हम जानते हैं दोस्तों कि ग्लिसरीन और सिलिकॉन ये दोनों में क्या अंतर होता है। दोस्तों ग्लिसरीन वनस्पति तेलों से बनाया जाता है और ये काफ़ी चिपचिपा ऑयली होता है। लगभग पचानवे परसेंट गेजेस को भरने के लिए ग्लिसरीन का यूज किया जाता है, बाकी में सिलिकॉन या अन्य liquid होता है। पचानवे परसेंट गेजेस में ग्लिसरीन को ही भरा जाता है।
आपने देखा होगा दोस्तों कि ग्लिसरीन को कई प्रोडक्ट्स में यूज किया जाता है, कई कॉस्मेटिक सामानों में यूज किया जाता है, जैसे मॉइस्चराइजर क्रीम। इसी तरह कई ऐसे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स हैं जिसमें ग्लिसरीन का यूज किया जाता है। दोस्तों ग्लिसरीन सुरक्षा मानकों पर खरा उतरता है, यानी ये बिल्कुल ही जहरीला नहीं होता और कोई नुकसानदायक नहीं होता है। इसलिए pressure gauge को भरने के लिए ग्लिसरीन का ज़्यादातर यूज किया जाता है। अब दोस्तों हम जानते हैं कि ग्लिसरीन का वर्किंग टेम्परेचर का दायरा क्या है। दोस्तों ग्लिसरीन माइनस चार डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर प्लस एक सौ चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट तक के तापमान पर अच्छी तरह काम करता है। यानी वातावरण का तापमान माइनस चार डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर प्लस एक सौ चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट के तापमान पर अच्छी तरह ये काम करता है। अब हम जानते हैं सिलिकॉन के बारे में। दोस्तों सिलिकॉन का वर्किंग टेम्परेचर दायरा जो होता है ये माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर प्लस एक सौ चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट के तापमान पर काम करने के लिए उपयुक्त होता है। जहां पर ग्लिसरीन माइनस चार डिग्री फ़ारेनहाइट के नीचे तापमान आने पर गाढ़ा होने लगता है और वो जमने लगता है, वहीं पर सिलिकॉन माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट के तापमान पर अच्छी तरह से काम करता है और वो जमता नहीं। दोस्तों सिलिकॉन युक्त गेज उस स्थानों के लिए उपयुक्त होता है जहां का टेम्परेचर हमेशा माइनस में रहता हो और वहां आइसिंग की संभावना होती हो, वहां पर सिलिकॉन युक्त गेज को इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट के तापमान पर भी अच्छी तरह काम करता है। तो दोस्तों बेसिकली दोनों में अंतर ये है कि दोनों का जो काम करने का जो टेम्परेचर है ये अलग अलग है, ठीक है। जहां पर ग्लिसरीन गर्म इलाकों के लिए इस्तेमाल होता है, वहीं पर ज़्यादातर सिलिकॉन युक्त गेज को ठंडे इलाकों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों liquid भरे गेज का कुछ नकारात्मक पहलू होता है, उसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों pressure gauge में लिक्विड को भरने के लिए यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर एक फिल प्लग है, इसके जरिए लिक्विड को इसमें भरा जाता है और इसे सील पैक कर दिया जाता है और कहीं से भी लीकेज नहीं रहता है। तो दोस्तों अगर बाहर का तापमान ज़्यादा होता है तो इस लिक्विड भरे गेज में प्रेशर बढ़ने लगता है, यानी प्रेशर क्रिएट होने लगता है, जिसके कारण से pressure gauge का सुई अपने स्थान से थोड़ा हट जाता है और रीडिंग गलत बताने लगता है। आमतौर पर एक पी एस आई का प्रेशर जितना डिफरेंस हो सकता है। तो इसमें प्रेशर बनने के कारण pressure gauge का सुई रीडिंग सही नहीं बता पाता, तो ये प्रॉब्लम होता है। दोस्तों अगर आपको लगे कि pressure gauge सही रीडिंग नहीं बता रहा है और बाहर काफी ज्यादा तापमान है, तो यहाँ फिल प्लग को थोड़ा सा इस तरह उठा देंगे तो इसमें का प्रेशर बाहर निकल जाएगा। तो आप देखेंगे कि pressure gauge का सुई धीरे धीरे जीरो पर वापस आ जाएगा। तो इस तरह दोस्तों ठीक कर सकते हैं। कभी कभी दोस्तों यूवी लाइट या pressure gauge के ऊपर लगातार धूप पड़ने से इसके अंदर भरे ग्लिसरीन पीला या काला पड़ जाता है, जिसके कारण से इसके अंदर कुछ दिखाई नहीं देता है। तो उसे ठीक करने के लिए दोस्तों यहाँ फिल प्लग के जरिए पुराना ग्लिसरीन निकाल कर इसमें नया ग्लिसरीन भर सकते हैं और फिर से इसे नए जैसा बना सकते हैं। तो आपने जान लिया होगा दोस्तों कि pressure gauge में liquid को क्यों भरा जाता है और pressure gauge को भरने के लिए कौन कौन सा liquid का यूज किया जाता है और इसके क्या फायदे और क्या नुकसान है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि इस वीडियो से आपको कुछ न कुछ सीखने को मिला होगा, जानने को मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।